Welcome you all guys once again in money gradient, जहाँ पे मिलती है आपकी बहुत सारी फाइनेंशियल नॉलेज। और यहाँ पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर bitcoin है क्या, आखिर bitcoin की ज़रूरत क्या पड़ी। कि एक्चुअली ये क्वेश्चन पूछा गया था, काफ़ी टाइम से पेंडिंग चल रहा था, इसलिए मैंने सोचा इस पर एक छोटा सा कॉन्सेप्चुअल लेक्चर बनना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम हिस्ट्री में जाते हैं। सबसे पहले जो आपका इंट्रोड्यूस हुआ था बार्टर सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ था, ठीक है। आप लोगों को अगर थोड़ा बहुत भी अपनी जूनियर क्लासेस का ध्यान हो तो उसमें बार्टर सिस्टम में क्या होता, कोई भी दो कम्युनिटीज़ को आपस में एक्सचेंज कर दिया जाता था, ठीक है। सपोज़ किसी के पास एक्स कम्युनिटी यानी दाल है और अगले के पास वाई कम्युनिटी यानी राइस है, तो वो आपस में एक्सचेंज कर लेते, तो यहाँ पे उन दोनों की नीड्स आपस में फुलफिल हो जाती। लेकिन यहाँ भी लूप होल रहते थे, उन, उनको लगता था कि भाई कि कि उनकी जो आपकी कमोडिटी है किसी की वैल्यू ज़्यादा है किसी की कम है, तो उसको फिर बाद में भी काफ़ी सारे चेंजेस हुए थे। उसके बाद फिर जो आपका अलग से जो चेंजेस आए थे वो आए थे आपका जब अलग-अलग डायनेस्टीज़ ने आपका इंडिया में आक्रमण किया और वहाँ पे अपना साम्राज्य फैलाया। तो जब अलग-अलग डायनेस्टीज़ ने अपना वहाँ पे साम्राज्य फैलाया तो उन्होंने अपना जो कॉमन बार्टर सिस्टम था उसको रिप्लेस कर दिया था। अगला सिस्टम आया था आपका करेंसी और कमोडिटी एक्सचेंज सिस्टम। तो जो अलग-अलग डायनेस्टी थी उन्होंने अपने अकॉर्डिंग वहाँ पे करेंसी को मॉडिफाई किया, किसी ने लेदर की बनाई, किसी ने अलग-अलग मेटल्स की बनाई, गोल्ड सिल्वर की बनाई, और उनमें उनके ही आपके साइन रहते थे, उनके अपने आपके कन्वेंशंस रहते थे, ठीक है। अगला कॉन्सेप्ट जब आता है यहाँ पे ब्रिटिशर्स ने जब अटैक किया, धीरे-धीरे उनको राजाओं को अपना गुलाम बनाया, तो उन्होंने अपनी कॉइन, अपनी पेपर कॉइन डिज़ाइन किए, ठीक है। तो उनके अपने अलग साइन कन्वेंशन रहते थे, मतलब हर कोई डोमिनेट करना चाहता था किसको, इंडियन पब्लिक को, ठीक है। तो इंडियन पब्लिक को करना चाहता था और क्या कहते हैं आपका उनका टारगेट रहता था ज़्यादा से ज़्यादा उनका प्रचार। तो करेंसी का केवल आपका ये नहीं था कि केवल कमोडिटी एक्सचेंज करने के लिए, उसमें लोग अपनी मार्केटिंग के लिए भी उसको यूज़ करते थे। अगला कॉन्सेप्ट आता है यहाँ पे, हाँ, जब देश आज़ाद हो गया, देश आज़ाद होने से पहले ही हमारा फिर क्या कहते हैं यहाँ पे एक सेंट्रल बैंकिंग सिस्टम आया था इंडिया में, ठीक है, 1935 में। तो उसके बाद जब भारत आज़ाद हो गया था तो इंडिया ने अपनी करेंसी लॉन्च की थी, जिसमें आपका उनके कन्वेंशन रहते थे, जैसे आपका लीडर्स वगैरह के, नेशनल लीडर्स के, जिसमें आपका महात्मा गांधी हो गए, बाकी उसमें आपका नेशनल एम्बलम रहता था, ठीक है। और जो भी आप कन्वेंशन देख सकते हैं ओल्ड कॉइन्स में, ओल्ड आपके नोट्स में, तो मिल जाएगा आपको। फिर इसको भी आपका डोमिनेट कर दिया है अब वर्चुअल करेंसी ने, जिसका नाम है bitcoin. 2008 में ग्लोबल क्राइसिस आए थे, लेहमन ब्रदर्स के कारण जो आपका एक ग्लोबल क्राइसिस देखने को मिले थे बैंकिंग सिस्टम में, तो उसको रिप्लेस कर दिया था वहाँ पे आपका कि अब जो करेंसी है वो इंडिपेंडेंट हो चुकी है, जो कि किसी एक पर्टिकुलर सिस्टम पर डिपेंड नहीं करती है, ग्लोबली कहीं भी एक्सचेंज की जा सकती है, ठीक है। तो ये तो कुछ मेरिट्स हैं, कुछ डिमेरिट्स हैं, इसको आने वाले लेक्चर में डील करेंगे कि आखिर है क्या। अगर आपको लेक्चर कैसा लगा नीचे बताइए, इससे रिगार्डिंग आपको डेडिकेटेड लेक्चर चाहिए डेफिनेटली आपको मिलेगा। बाकी इसकी एल्गोरिदम क्या रहती है, क्रिप्टोग्राफी किस पे वर्क करती है और आपका ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, ये सब आपको मिलेगा। Thank you.